लोन लेने की सही जानकारी है आपको आसानी से लोन दिला सकती हैं लेकिन दर्शकों सकती है जानकारी एपको अधार जानकार लेने से सही लाब नहीं मिल पायगा दोस्तो जादा तर लोगों के मन में हमेशा से ये संचर रहता है कि हमारे पास आएके कोई दस्तावेज नहीं है ना ही हम income tax भरते हैं और ना ही हमारी सरकारी नोकरी के माध्यम से salaries लेपाती है क्या ऐसी इस्तिती में कोई finance company या कोई bank हमें loan कर सकती है और हाँ तो इसकी प्रक्रिया क्या है दोस्तो इसे समझने के लिए आपको ये वीडियो आखरी तक देखना होगा और हमारे साथ पूरी तरीके से बने रहना होगा और हाँ दोस्तो हमारे चैनल पर personal finance और loan की ऐसी जानकरी मिलेगी जो आपके लिए काफी फाइदेमन हो सकती है बात चाहे home loan की हो या personal loan की या फिर बात हो business loan और credit card की इन सभी जानकरीों को हम आपके लिए लाते रहते हैं इतना ही नहीं भारत की नई finance company के review भी इस channel के माध्यम से किये जाते हैं जिसेगी आपको पता चल सके कि कौन सी नई finance company किस process से आपको loan देगी क्या ब्याज होगा, क्या होंगे उसके आवश्रक दस्तावेज और कैसे इन company से आप आसानी से loan ले सकते हैं इन सभी जानकरियों के लिए आपको हमारे channel पर बने रहना होगा और हमारे channel को subscribe करके bell icon को hit करना होगा ताकि एसी informative video आपको मिलती रहे हेलो दोस्तो मेरा नाम है मंगलेश और आप है हमारे channel पर नो बकवास only finance, चलिए आगे बढ़ते हैं सबसे पहले समझना होगा IK Dustavage अखिर होते क्या हैं बिना IK Dustavage के loan लेने से पहले हमें यह जानना बहुत जरूरी है कि यह Dustavage कौन-कौन से हैं तो हम आपको बता देते हैं कि वो कौन-कौन से Dustavage हैं जिने income document माना जाता है वेसे तो हर वो Dustavage जो आपकी IK का सत्यापन करते हैं अत्वा IK को प्रदर्शित करते हैं उसे income Dustavage कहते हैं तथा यह Dustavage व्यापारियों के लिए अलग होते हैं तथा वेतन भोगियों के लिए अलग होते हैं जानते हैं व्यापारियों के लिए आई के दस्तावेज कौन-कौन से होते हैं व्यापार व्यावसाय करने वालों के लिए income tax return, balance sheet, weight tax receipt, GST certificate, audit report, त्रेमासिक test statement, आधी income document होते हैं वैसे नोकरी पेशा है तो आई के दस्तावेज, salary slip, form number 16, salary ठाते का statement, PF account आधी, salary पाने वालों के लिए आई के दस्तावेज माने जाते हैं दोस्तो अब आपके मन में एक बड़ा सवाल होगा कि मेरे पास ये आई के दस्तावेज नहीं है, तो क्या मेरे मुझे कोई loan नहीं हो सकता तो दोस्तो बता दे कि वैसे तो आई के दस्तावेज नहोने पर कई bank और finance company लोन नहीं देती लेकिन कुछ finance company है जो आपको बिना आई के दस्तावेजों के अथवा सीमित आई के दस्तावेजों पर loan मुहिया कराती है तो दोस्तो ये सीमित आई के दस्तावेज क्या है इसे समझे सीमित आय के दस्तावेज वे हैं जो आपकी इंकम का पुखता तोर से सत्यापन नहीं करते लेकिन आपकी इंकम को दर्शाते जरूर है उधारन के लिए यदि आप बिजनस करते हैं तो बिजनस के उपयोग में आने वाले कच्चे पक्के बिल, उधारी का रजिस्टर, स्टॉ खरीदी के बिल आदी आपके सीमित आय के दस्तावेजों में उपयोग में लाए जा सकते हैं और यदि आप जौब करते हैं तो एंपलायर से लिखा हुआ प्रमान पत्र आपका जौब कार्ड आदी आपके लिए इंकम दर्शाने का कारे करते हैं और ये सीमित आय के दस्ता पर लोन देती है भारत में अने कैसी फाइनेंस कंपनी है जो आपको बिना आएके दस्तावेच के लोन दे सकती है जैसे सेवा ग्रहरेंड आपको होम लोन प्रदान कर सकती है इंडिया शेल्टर भी आपको होम लोन प्रदान कर सकती है ग्रह फाइनेंस आपको होम लोन दे सकत यह आधी ऐसी बेंग के या finance कंपनियां आपको लोन दे सकती है किन्तों यहाँ आवेदन करने के पहले आपको यहाँ के लोन प्रोसेस और अन्य ट्रम्स और कंडिशन को अच्छे से जान लेना चाहिए दोस्तों यह थी कुछ खास और विशेश जानकरी आपके लिए अगर आपको यह जानकरी पसंद आई है तो इसे like जरूर करें अगर आपके मन में इस जानकरी से जुड़ा कोई प्रशन है या आप चाहते हैं कि आपको किसी अन्य जानकरी पर वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट्स करके आप बता सकते हैं दोस्तो इस चैनल पर परस्टल फाइनेंस और लोन से जुड़ी बहुत सी वीडियो आपको मिल जाएगी कुछ उपियोगी जानकरी वाली वीडियो की लिंक मेरे द्वारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है आप वहाँ जाकर ये जानकरी वाली वीडियो देख सकते हैं इसके अलावा यदि आपको और जानकरी चाहिए तो आप हमारे ब्लॉक पर विजिट कर सकते हैं जिसकी लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है दोस्तो हो सकता है आपके किसी मित्र या रिष्टेदारों को इस जानकरी की जरुवत हो तो इस वीडियो को उनसे शेर जरूर करें और अगर आपने हमारा चेनल अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो इसे सस्क्राइब करके बेल आइकन को हिट करें ताकि ऐसी ही इन्फर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे हमारे साथ बने रहने के लिए और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाज जय हिन जय भारत हमारे चेनल के नए वीडियो पाने के लिए सस्क्राइब करें और इस बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे